तमिलनाडु विधानसभा ने पिछले हफ्ते उस बिल को पास कर दिया जिसमें फैक्ट्रियों के कर्मचारी को हफ्ते में चार दिन काम और तीन दिन छुट्टी का प्रावधान है। इस प्रावधान के लागू होने पर फैक्ट्रियों में एक दिन की शिफ्ट 12 घंटे की हो जाएगी, हालाँकि काम चार ही दिन करना होगा। तमिलनाडु सरकार का तर्क है कि इस कानून से राज्य की फैक्ट्रियों में काम करने वाली महिला कर्मियों को ज़्यादा फायदा होगा। हालाँकि तमिलनाडु के कई राजनीतिक दल इसका विरोध भी कर रहे हैं। विरोध करने की वजह वो ये बता रहे हैं कि इस कानून से फैक्ट्रियां कर्मचारियों का शोषण करेंगी। देश में मैन्युफैक्चरिंग बढ़ाने में तमिलनाडु का अहम योगदान है, इसलिए ये पहल अगर यहाँ से शुरू होती है तो ज़्यादा मायने रखती है। अहम योगदान इसलिए है क्योंकि देश से जितना कपड़ा निर्यात होता है उसमें तमिलनाडु का हिस्सा तीस फीसद से ज़्यादा है, जितना गाड़ियों का निर्यात होता है उसमें सैंतीस फीसद से ज़्यादा है और जितना जूतों का निर्यात होता है उसमें छियालीस फीसद से ज़्यादा योगदान सिर्फ तमिलनाडु का है। अब अगर ऐसे में इतना बड़ा हब फैक्ट्रियों का ये निर्णय ले रहा है तो ये फैसले का असर पूरे देश में होगा। पहले बात सर, ये फैसला पूरा क्या है इसको विस्तार से समझाइए।
शुभम, होते करते अंततः वो श्रम सुधार भारत में लागू होने लगे जिनकी चर्चा तीन चार साल से चल रही थी। कोविड से पहले आपको याद होगा केंद्र सरकार ने राज्य सरकारों के लिए नए श्रम कानूनों का मसौदा पेश किया था और उस मसौदे की सबसे महत्वपूर्ण बात यह थी कि फ्लेक्सिबल वर्किंग आवर्स दिए जाएं, यानी कंपनी के मालिकों को और फैक्ट्रियों को अपने हिसाब से कर्मचारियों के लिए 12 घंटे तक की शिफ्ट करने की छूट दी जाए। ये प्रस्ताव केंद्र सरकार ने दिया था। चूँकि श्रम व्यवस्था या श्रम के नियम राज्य सरकारों के तहत आते हैं तो इसके बदले राज्य सरकारों को भी अगर वो इस तरीके के कानून बदलते थे तो उन्हें अपनी विधानसभाओं में कानून पारित कराने पड़ते थे। तमिलनाडु की विधानसभा ने तमिलनाडु के औद्योगिक परिदृश्य में श्रम कानूनों के बड़े सुधार का बिल पास कर दिया है, जिसका जिसका मतलब यह है कि अब कोई भी फैक्ट्री अगर चाहेगी और उसके वर्कर्स चाहेंगे, बाध्यता नहीं है, कंपलसरी नहीं होगा, लेकिन जो जो फैक्ट्री और उसके कर्मचारी चाहेंगे वहाँ 12 घंटे की शिफ्ट लागू की जा सकती है, यानी कर्मचारियों से 12 घंटे काम करने के लिए कहा जा सकता है और इसके बदले उन्हें सप्ताह में तीन दिन की छुट्टी दी जा सकती है, यानी दो वीकेंड के अलावा एक दिन की अतिरिक्त छुट्टी भी वो ले सकते हैं। जो श्रम कानूनों का नया मसौदा, उसके तहत जो पूरे हफ्ते में वर्किंग आवर्स हैं वो उतने ही रहेंगे, लेकिन उन्हें बारह घंटे की शिफ्ट और तीन घंटे तीन दिन की छुट्टी के बीच में बांटा जाएगा। ये सुविधा तमिलनाडु सरकार ने कानून पारित करके अपने यहाँ फैक्ट्रियों को दे दी है। आमतौर पर यह व्यवस्था फैक्ट्रियों के लिए मुफीद है जहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग होती है, जहाँ उन्हें बल्क में आर्डर्स क्रिएट करने होते हैं और उन्हें लग, उनके उन्हें इसकी सुविधा मिल सकती है। तो इस फैसले के लागू होने के बाद आमतौर पर जो सामान्य विरोध राजनीतिक दलों का होता है वो हुआ है, लेकिन इस फैसले का असर कई सारे उद्योगों में और, और भारत के कई सारे राज, राज्यों में इसका इसे अध्ययन किया जा रहा है। तमिलनाडु इसका टेस्ट केस होगा, इसका मॉडल होगा। अगर तमिलनाडु में ये सफलता से लागू हुआ तो शायद फिर अन्य राज्यों में भी इसे लागू किया जाएगा।
सर, श्रम कानून के परिदृश्य में अगर देखें तो ये नियम कैसे बदलेगा, क्या असर डालेगा?
दो तरीके से असर डालेगा। एक तो इससे कर्मचारी कंपनियों को अपनी कॉस्ट कम करने में मदद मिलेगी, दूसरा ये कि कंपनियों को अपनी वर्क प्रोडक्शन प्रोफाइल को को बदलने में, ठीक करने में मदद मिलेगी। अब ऑर्डर बेस्ड प्रोडक्शन प्रोफाइल करने वाली कंपनियां, खासतौर पर जो एक्सपोर्टर्स हैं, जो निर्यातोन्मुख इकाइयां हैं, उन्हें इस कानून का सबसे ज़्यादा फायदा मिलेगा, क्योंकि उन्हें उन्हें कम समय में ज़्यादा ऑर्डर्स प्रोड्यूस करने पड़ते हैं, इसलिए उन्हें इसका लाभ मिलेगा।
करीब करीब दस राज्य और भी हैं शुभम, जहां इन इस कानून को लागू करने की की तैयारी चल रही है, जो महत्वपूर्ण है। अभी तक उन्होंने फैसला तमिलनाडु जैसा नहीं लिया है। इसमें महाराष्ट्र, राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, गोवा, उत्तराखंड, असम, पंजाब, हरियाणा, हिमाचल है। इन राज्यों ने भी अपने यहाँ श्रम कानूनों को बदलकर अपने उद्योगों को 12 घंटे की शिफ्ट का विकल्प देने की तैयारी भी शुरू कर दी है। यूपी गवर्नमेंट ने आ, आ, इसको इस ऑर्डर को जारी भी किया था आठ आवर से बढ़ाकर बारह करने का, फिर लेकिन बाद में इसे मई में विड्रॉ कर लिया गया था।
सर, आने वाले दिनों में फिर ये माना जाए कि नोएडा की फैक्ट्री में भी या महाराष्ट्र में भी, पुणे की फैक्ट्री में भी ऐसा दिखेगा?
हो सकता है, इस बात की संभावना बनती है, क्योंकि महाराष्ट्र, अगर तमिलनाडु जिसके पास टेक्सटाइल, ऑटोमोबाइल और आ, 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 लेदर तीन बड़े उद्योग हैं और ये तीनों उद्योग अलग अलग तरीके से काम करते हैं। टेक्सटाइल और आ, और लेदर श्रम गहन उद्योग हैं जहां लेबर ज़्यादा काम करते हैं, और ऑटोमोबाइल मैकेनाइज्ड उद्योग है। अगर यहाँ पर कुछ कंपनियों ने इसे लागू किया और इसके फ़ायदे दिखे तो अन्य राज्यों में भी इसकी शुरुआत होगी और ये श्रम कानूनों की दृष्टि से एक बड़ा बड़ा बदलाव होगा। इसमें महत्वपूर्ण बात यह है कि इसमें कंपनियों और कर्मचारियों के बीच सहमति होनी ज़रूरी है और सरकार के के जो महकमे हैं लेबर डिपार्टमेंट के, उन्हें यह ध्यान रखना पड़ेगा कि इस प्रक्रिया का, इस सुविधा का दुरुपयोग ना हो, यानी इसका इससे इस इससे शोषण ना हो कर्मचारियों का और उन्हें सही सुविधा मिले। लेकिन श्रम कानूनों में ये फ्लेक्सिबिलिटी, ये लचीलापन बेहद ज़रूरी है, क्योंकि बाजार का परिदृश्य बहुत तेज़ी से बदलता है, कंपनियों को अपने मॉडल, प्रोडक्ट्स, डिमांड्स बदलनी पड़ती है। तो अगर तमिलनाडु में हुआ है तो अन्य राज्यों में भी होने की संभावना दिखाई देती है।